एक सक्सेस्वल बॉक्सर जिसके फैमिल लेगरा थी वो किसी और बॉक्सर लड़की से मिलता है प्रावलम दब आई जब दोनों एक दूसरे से अपसेस्ट हो गए थे अगर आपको वीडियो चल लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिना किसी जरी के एक स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होने पर हम देखते हैं कि हमारा मेन गैरेक्टर जिसका नाम है रमोन एक बॉक्सिंग का बड़ा चैंपेन है इसी के अब मैच चल रही थी रमोन की एजब बढ़ने लग गई थी और ये मैच एक यंग अपोनन के साथ थी तो उसे इसमें बहुत ही ट्रबल उठाना पड़ता है वो बहुत सारे पंच रिसीव कर रहा था पर फाइनली मोके का फाइदा उठा कर वो भी एक बड़ा सा पंच मारी देता है उसनों से हरा दिया ये उसकी करियर की बहुत बड़ी मैच थी उसकी वाइफ उसके बेटे सारे उसके लिए बहुत ही खुश थे रात में सारे मिलकर सेलिब्रेशन करते हैं आज रात रमोन बहुत ज़्यादा ड्रंक हो गया था उसके पास उसकी वाइफ आई और हो गहती कि आज ज़्यादा पीउ मन्त हम एंजाई करते उसके साथ डांस करना चाहादी थी वाइफ का नाम है करीना हस्वन इतना बड़ा चैंपेने तो करीना बहुत ही प्राउड थी पर जनरली उसका फाइट करने उसे अच्छा नहीं लगता था इन दोनों ने मिलकर अब डिसाइड किया है कि रमोन अब फाइटिंग छोड़ देगा अगली मौर्निंग रमोन ने अपनी फैमिली के साथ टाइंस पेंड किया अप इटिंग के बाद वो डारेक्ली जीम में आ गया जीम में ट्रेन करते करते उसने बहुत ही ब्यूटिफुल सी लड़की को देखा यह लड़की हमारी और एक मेन क्यारेक्टर है और इसका नहां में डेवरा अपने ट्रेनर से वो पुछता है कि लड़की कौन है ट्रेनर को बहुत ही ब्यूटिफुल है ट्रेनर को बात करना सही नहीं लगता क्योंकि उसे पता है यह रमोन की अल्डेडी शादी हो चुकी है जो फाइट रमोन ने अभी अभी की थी उसके बारे में न्यूज में आया हुआ है इसमें लिखा है कि रमोन का अपोनन बहुत ही वीक था पर फिर भी उसे हराने के लिए रमोन ने बहुत स्ट्रगल किया यह बात उसे अच्छी नहीं लगती जिम जब खतम होई तो डेबरा को घर जाते वक रमोन ने देखा तो उसका पीछा करता है डेबरा ने नोटिस किया और स्ट्रीट पर उस पर हमला कर देती है जब उसने बताती है तो रमोन गहता है कि मेरी गाड़ी आसपास ही है मैं तुम्हें लिफ्ट दे सकता हो पर डेबरा ने इसके लिए उसे मना कर दिया इसके बाद रमोन हमेशा जीम में डेबरा को देखता रहता था वो भी उसे नोटिस कर दी थी एक दिन जब वो शौवर लेने के ल लगती हो रमोन आज बहुत टाइम से डेबरा के पास था और वो कह रही थी कि आज रात मेरे साथ हिरू को पर रमोन कहता है कि मुझे जाना पड़ेगा वो उसे जटक कर वहाँ से जाने लग गया डेबरा ने बॉक्सिं के ग्लोज पहन है वो गहती है मेरे साथ फाइट करो पहले तो रमोन उसे सिरेजली लेता नहीं पर उसे सिरेजली मार रही थी गल्दी ने उसने उसे एक पंच मारा तो डेबरा की मुझे से खुन आने लग किया था डेबरा जहाँ पर काम करती है वो ही उसे छोड़ने के लिए चला गया वो गहता है मैं तो मैं आगे भी डॉप कर सकता हूँ पर डेबरा ने उसे मना कर दिया रमोन को लगता है कि शायदो उसे कुछ छुपाना चाहती है शायदो कुछ गलत करती है पर इस बात को उसने इग्नोर कर दिया आज कल रमोन उसके बारे में प्रपस में जो भी लिखा था इसके बारे में बहुत सोच रहा था उसने अपनी ट्रेनिंग भी बढ़ा दी थी अब नेक्सीन में जो उसकी फाइट को स्पॉंसर करता है सारा कुछ अरेंज करता है उस आदमी के पास हो गया उसने उसे कहा कि मैं सोच रहा हो कि मुझे फिर से फाइट करना चाहिए इस बार वो वर्ल्ड चैंपियन बनना चाहता है पहले तो उसके फ्रेंड को मजाख कल रात तुम कहा थे रमोन इस पर जूट के देता है ये बात करिना को पता थी उसने उसे कहा मुझे जूट कहना बन कर दो वो अगली दिन फिर से बहुत लेट रात घर आया इस वज़े से करिना उस पर बहुत जादा गुसा थी वो अपनी बेडरूम का डोर लॉक कर देती रमोन को काउच पर ही सोना पड़ा उसे नीन आ नहीं रही थी तो डिरेटली डेवरा की घर पर पहुच जाता है डेवरा आज रात अब तक घर नहीं आई थी वो घर आने पर रमोन को देख उसने उससे का तुम्हारा मेरे रूम में आना मुझे अच्छा नहीं लगता अग करता है मुझे फिर से बॉक्सिंग करने है मैं वर्ल्ल चैंबियन बनना चाहता हूँ उसका ट्रेनर इसके लिए उसे मना कर देता है उसके ट्रेनर को लगता है कि वह एडियेट है उसे करने के लिए उसने मना कर दिया पर रमोन किसी की भी नहीं सुनता अब जिम में भी सब के सामने रमोन डेवरा को ट्रेन कर रहा था, इस सारी बार ट्रेनर ने देखी, ट्रेनर को ये बहुत गलत लगा, थोड़ी देर में रमोन का फाइट अरेंज करने वाला फ्रेंड ही आया, उसका रामे नुकी, नुकी उसे कहता है कि एक नई फाइट होने वाली है, पर इस सिर से फाइट करने वाला, उसे की प्रैक्टिस कर रहा था, उसे जो भी पैसे मिले थे, ये सारे उसने करीना को दे दिया, करीना इस पर बहुत जादा गुस्सा आओके, वो कहती कि तुम मुझे समझते क्या हो, मैं तुमारी बच्चों की मदर हूँ, मुझे रिस्पेक्ट दि करो, रमोन से वो बहुत ही डिसपोइंटेड थी, रमोन ने भी उसे गले लगा लिया, और आज रात वो इंटिमेट हो गया, वो उससे कहती है, मैं हमेशा तुमारे साथ ही रहना चाहती हूँ, रमोन को लगता है कि डेवरा शायद उससे कुछ छुपा रही है, तो जहाँ पर काम करती है, वहाँ वो देखकर आया, वो सिर्फ सेटर वेगरा सेल करने का काम करती थी, वो कुछ भी गलत नहीं करती है, इसके बाद रमोन के फाइट का डे आता है, सब लोग उसके लिए चीर अप कर रहे थे, यह फाइट सिर्फ शो की लिए थी, उसके अपनोन को सिर और रमोन ने अपने अपनोन को हरा दिया, सब चीजों के बावजूद भी उसके वाइफ करीना उसे चीर अप करने के लिए आई हुई थी, फिर इसे सारे लोग मिले और उसके विन के लिए सेलिबरेट करते हैं, इन्हों ने आज घर की सारी बियर खदम कर दी थी, रमोन कह पुछती है कि ये कौन सी जगा है, उसने का कि मेरी फादर की जगा थी, वो यहाँ पर ट्रेन करते थे, उनकी डेट के बाद इस जगा का उसे क्या करना है, ये समझ में नहीं आया, तो अपने लिए उसने रख लिए, इस जगा के बारे में किसी को भी पता नहीं था, रमोन डेवरा से पुछता है कि तुम किस टाउन से हो, डेवरा ने नाम बताया और उसी टाउन से एक बहुत ही फेमेस बॉक्सर भी था, रमोन ने उसे पुछा क्या तुम उसकी बेटी हो, डेवरा कहती कि हाँ, पर उस बॉक्सर की कोई अलग वाइफ थी, डेवरा की मदर के पुलिस ने उन्हें मार दिया, यहीं बात करते करते, रमोन ने एक लेडी वेटर को और दिया, डेवरा को लगता है कि उसे चेक आउट कर रहा था, इस वज़े से बहुत जाता गुस्सा होगी, इन दोनों में बहुत जगड़ा हुआ, पर चगड़ा करते करते हैं, एक पड़ी फाइट है, जो अफरिका में होगी, रमोन ने अल्रेडी उसे हरा दिया है, तो फिर जो उसे फाइट करना है, उसे सही नहीं लगता, उसने इसके लिए उसे मना कर दिया, नेक सिन में हम देखते हैं, कि एक राट डेबरा और रमोन डांस कर रहे थे, डांस करते करत इशायद डेबरा अपने बॉइफ्रेंड के साथ भी डांस करती होगी, उसे पुछता है, मेरे पहले तुमारे कितने बॉइफ्रेंड थे, वो कहती है, कोई भी बॉइफ्रेंड नहीं था, रमोन को पता है कि यह जूट है, तो उसे जबर्दस से बताने के लिए कहता है, व अब हम देखते हैं कि मुवी में थोड़ा टाइम गुजर चुका है, रमोन जो भी कर रहा था, उसके ट्रेनर को सही नहीं लगता, उसे उसकी वाइफ को एस सब बता दिया, करीना आप बहुत जादा गुसा थी, वो डारेक्ली रमोन के साथ डिवोस ही लेना चाहती थी, व उसे कुछ ये फाइट भी मिलने रही, तो उसने निकी को कॉल लगा, वो कहता है जिस फाइट के बार में तुम बात कर रहे थे, अब मैं वो एकसेप्ट करने के लिए रेडी हूँ, पर मेरी एक कंडिशन है, मेरे फाइट के पहले डेवरा की एक फाइट होगी, रमोन अप अपने साथ डेवरा को भी सक्सेसफुल करना चाता था, अब फाइट का डे आया, रमोन अने अपने अपनोन को फाइट में हरा दिया, वो बहुत ही ज़्यादा खुश थी, इसके बाद रमोन की फाइट स्टार्ट होती है, इस बार उसका अपनोन उसे ज़रा भारी पढ़ और इस वज़े से उठ नहीं पाता, वो इस फाइट में बूरी तरीके से हार गया, डेवरा रमोन से बुछती है कि हुआ क्या, ऐसा कैसे तुम हार गया, वो कहता है तुमने मुझे बरबात कर दिया, उसने अपनी फैमिली खो दी, आज वो इतनी बड़ी फाइट हार गया, अब वो वर्ल्ड चैम्पियन नहीं बन सकता, फाइट के बाद निकी उसके पास आता है, कहता है इसे जादा सिरियसली मतलो, हारने के बाद भी उसे पूरे वैसे हो देता है, इसे उन्हें बहुत प्रॉफिट हुआ था, उसने गात कि हम बहुत सारे फाइट करेंगे, इस स इसके साथ निकी डांस कर रही थी, उसे बहुत मारता है, और डेवरा को अपने साथ लेकर गया, डेवरा रो रही थी, रमोन ने उसे कहा, कि अब मेरे साथ चलो, हम न्यू लाइफ स्टार्ट करेंगे, सी के पास जाएंगे, बहुत एंजॉय करेंगे, पर डेवरा अब उस उसके साथ नहीं रहना चाथी थी, जैसे कि हमें पता है कि डेवरा ने उससे कहा था, कि मेरे एक्स बॉयफ्रेंड भी फाइटर थे, रमोन ने उन्हें हरा भूबाता हूआ, रमोन भी हार गया, तो अब उसके साथ रहना नहीं चाहती थी, वो हमेशा वीनर्स के साथ ही रह जाए था उसके बाद सब कुछ था एक फैमिली थी एक बड़ी फाइट हो जीता था अगर चाहता तो सब कुछ परफेक्ट होता उसकी आगी की लाइफ भी परफेक्ट होती थोड़े से और की चाहत में उसने अपना सब कुछ खो दिया उसका करियर वरगात हो गया और फाइन कर दीजेगा बहुत सारी मुविज लेकर आते रहता हो तो प्लीज ये चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नुटिवेशन आइकोन दोने मत भूलेएगा विश्य मिलेंगे और एक ने मुविज के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिय कर दो है झाल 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 झाल